हे गाईज तो आज की इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे कि इस टाइप की ब्लेक एंड वाइड स्टूडियो पोट्रेट कैसे एडिट करते हैं वो भी अपने मोबाइल में है सो आपको सबसे पहले हाफ बोडी पोज में पिक्चर क्लिक कर लेनी है अब पिक्सार टेप ओपन करेंगे ओपन होने बाद बिग राउंड पे क्लिक करेंगे और यहां से ब्लेक कलर को स्लेक्ट करेंगे इसके बाद टूल्स में जाके क्रोप में जाएंगे और यहां से पोट्रेट साइज को स्लेक्ट कर लेंगे फिर नीचे right slide करेंगे and shape में जाएंगे and यहाँ से white round shape को select करेंगे फिर इसके size को अच्छे से adjust करेंगे इसका बाद effects में जाएंगे and blur में जाके blur की amount को 11 पर रखेंगे अब 8 photo में जाके अपने picture को select करेंगे picture 8 होने बाद इसके background को remove करेंगे background remove होने बाद इसके size को अच्छे से adjust कर लेंगे फिर shadow में जाएंगे and जिस side में आपका face का shadow बन रहा हो उसी side में shadow का position रखेंगे तो मैं blur को 33 and opacity को 81 पर done कर देता हूँ फिर tools में जाएंगे and उपर इस वाली point को नीचे कर देंगे जिसे हमारा picture dark हो जाएगा फिर उपर eraser पर click करेंगे and brush के size को full कर देंगे and hardness को एकदम कम रखेंगे and कुछ इस step से erase करेंगे फिर done पर click करेंगे इसके बाद effects में जाएंगे and B and W filter को apply कर लेंगे and last में adjust में जाके थोड़ी और अच्छे से adjustment करके picture को और बहतर कर लेंगे and उपर save पर click कर देंगे तो पहले हमार picture कुछ इस type का था and edit होने बाद कुछ इस type का दिख रहा है तो कैसा अगर tutorial कमेंट कर देंगे ने अब डिक साथ बाई